हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने एजुकेशनल चैनल Nokhwal Edutech पर। दोस्तों आप देख रहे हैं general science का वीडियो, जिसमें कि आपको physics के इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन बताए जाएंगे। आज का पार्ट सेकंड है। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो जाकर पिछला वीडियो अपने चैनल पर जाकर देख लीजिए, जिसमें कि आपको बीस क्वेश्चन दिए गए महत्वपूर्ण, और आज आगे के बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं जो कि पिछली परीक्षा में पूछे गए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इनमें से क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेज रहते हैं, तो जिस कारण ये इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन आपको आज की वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, let's go. Number एक क्वेश्चन है, बल का गुणनफल है द्रव्यमान और वेग का, द्रव्यमान और त्वरण का, भार और वेग का, भार और त्वरण का। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, द्रव्यमान और त्वरण का। आज का क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। शरीर का वजन पृथ्वी की सतह पर एक सभी जगह एक समान होता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है, मैदानों की तुलना में पहाड़ियों पर अधिक होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ध्रुवों पर अधिकतम होता है शरीर का वजन। क्वेश्चन नंबर तीन, किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर यदि छह सौ न्यूटन है तब चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? छह हज़ार न्यूटन, साठ न्यूटन, एक हज़ार न्यूटन, सौ न्यूटन। यदि किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर छह सौ न्यूटन है तो छह सौ न्यूटन पृथ्वी पर है, तब चंद्रमा पर चंद्रमा पर होता है एक बटा छः, एक बटा छः, तो छह सौ का छठा भाग हो गया सौ, इसका मतलब सौ न्यूटन। ऑप्शन डी सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार, पृथ्वी की सतह पर किसी का भार, किसी वस्तु का भार उनतीस पॉइंट चार न्यूटन है, उसका द्रव्यमान कितना है? तो एक न्यूटन में एक के जी होता है, नौ पॉइंट आठ न्यूटन में एक के जी होता है, तो उनतीस पॉइंट चार में तीन के जी हो जाएगा लगभग। हाँ, नौ पॉइंट आठ, नौ त्रिस सताईस और आठ तिया चौबीस, दो पॉइंट चार और सताईस, उनतीस पॉइंट चार, हाँ तीन के जी हो जाएगा। तो एक के जी में होता है नौ पॉइंट आठ न्यूटन, तो तीन के जी में हो जाएगा उनतीस पॉइंट चार। क्वेश्चन नंबर पाँच है, एक अंतरिक्ष पृथ्वी तल की तुलना में चंद्र तल पर अधिक ऊंची छलांग लगा सकता है। तो यहाँ पर है अंतरिक्ष यात्री ऊंची छलांग लगा सकता है क्योंकि वह चंद्रमा पर भारहीन होता है, चंद्रमा पर कोई वातावरण नहीं है। चंद्रतल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प है, चंद्रमा पृथ्वी से छोटा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, चंद्रतल पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी तल की तुलना में अत्यल्प है। नंबर छह क्वेश्चन देखते हैं।
एक किलोग्राम राशि का वजन है एक न्यूटन, दस न्यूटन, नौ पॉइंट आठ न्यूटन, नौ न्यूटन। हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था कि एक किलोग्राम बराबर होता है नौ पॉइंट आठ न्यूटन। नंबर सात क्वेश्चन है, जड़त्व गुरुत्व कोणीय त्वरण का गुणनफल होता है बल, टॉर्क, कार्य, कोणीय संवेग। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी टॉर्क। इसे इस प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है और इसको टॉ बोला जाता है। नंबर आठ क्वेश्चन है, जल के आयतन में क्या परिवर्तन होगा यदि तापमान नौ डिग्री से गिराकर तीन डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया जाता है? आयतन कम कर दिया जाता है तो तापमान कम कर दिया जाता है तो आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होगा। आयतन पहले बढ़ेगा और बाद में घटेगा, आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा, पानी जम जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, आयतन पहले घटेगा और बाद में बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, एक बीकर में पानी पर बर्फ तैर रही है, जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा, पहले बढ़ेगा बाद में घटेगा। तो इसका सही आंसर होगा उतना ही रहेगा। आज का नंबर दस क्वेश्चन देखते हैं। जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है क्योंकि पानी जमने पर फैलता है, बोतल हिमांक पर सिकुड़ती है, बोतल के बाहर का तापक्रम अंदर से ज़्यादा होता है, पानी गर्म करने पर फैलता है। तो इसका सही आंसर होगा पानी जमने पर फैलता है, इसी कारण बोतल टूट जाती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सड़क पर चलने की एक, एक अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि बर्फ सड़क से सख्त होती है, सड़क बर्फ से सख्त होती है। जब हम अपने पैर से धक्का देते हैं तो बर्फ कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करती, अर्थात न्यूटन का क्रिया प्रतिक्रिया नियम नहीं लगता। और ऑप्शन डी है बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, सड़क की अपेक्षा बर्फ अधिक चिकनी होती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, एक नदी में चलता हुआ जहाज समुद्र में आता है, तब जहाज का स्तर पहले जितना होगा, थोड़ा ऊपर आएगा, थोड़ा नीचे जाएगा, ऊपर या नीचे होगा जो उसमें पड़े हुए भार पर निर्भर करता है। नहीं, यह थोड़ा ऊपर आएगा। नंबर क्वेश्चन तेरह देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? लोहे की पारे से रासायनिक क्रिया की प्रवृत्ति पानी की तुलना में कम होने के कारण लोहे का भार पानी से अधिक है तथा पारे से कम, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम, पारा पानी से भारी है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, लोहे का घनत्व पानी से अधिक है तथा पारे से कम, इसी कारण लोहे की कील पारे में तैरती है। नंबर चौदह क्वेश्चन है, पानी का घनत्व अधिकतम होता है कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? सौ डिग्री, चार डिग्री, जीरो डिग्री, माइनस चार डिग्री। तो इसका सही आंसर होगा चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा आयतन, भार, द्रव्यमान, घनत्व। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, घनत्व। नंबर सोलह क्वेश्चन है, समुद्र में प्लवन करते समय आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? एक बटा नौ, एक बटा दस, एक बटा चार, एक बटा छः। तो इसका सही आंसर होगा एक बटा नौ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है, दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक बढ़ जाता है, दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक पहले घटता है फिर बढ़ता है, दाब व गलनांक में कोई संबंध नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है। नंबर अठारह क्वेश्चन है, हवाई जहाज से यात्रा करते समय pen se syahi निकलने लगती है। वायुदाब में कमी के कारण, वायुदाब में वृद्धि के कारण, स्याही के आयतन में वृद्धि के कारण, अत्यधिक भार के कारण। तो इसका सही आंसर होगा वायुदाब में कमी के कारण। नंबर उन्नीस क्वेश्चन देखते हैं आज का, ऊंचाई की जगहों पर पानी सौ डिग्री के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण कम होता है पर्वत पर भारी हवाओं के कारण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, कम होता है, बराबर होता है, आधा होता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब। तो ये थे दोस्तों आज के बीस क्वेश्चन। थोड़ी आवाज़ साफ नहीं आ रही हो तो इसके लिए सॉरी, क्योंकि आज थोड़ी तबीयत सीन थी। और आपका धन्यवाद देखने के लिए। और हमारे जो TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कीजिए Nokhwal Edutech, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और दोबारा पढ़ सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe करके बेल आइकन जरूर दबाइए। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।